सकती हैं। तो मेरी फर्स्ट आपको सबमिशन और रिक्वेस्ट है, और ख़ास करके एजुकेशन इदारों को चलाने वाले और दूसरे इदारों को चलाने वाले, हमारे नौजवानों के सामने पॉजिटिव हालात हैं, ये पिक्चर रखें और उनके अंदर एक कॉन्फिडेंस क्रिएट करें। जो लोग कॉन्फिडेंस के साथ में एक मीटर की छलांग लगाने की बात होती है तो डेढ़ मीटर की छलांग लगाएंगे, और अगर आप उनमें इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स क्रिएट करेंगे तो एक मीटर की छलांग लगाने वाला भी डर के छलांग लगाएगा ही नहीं। ये हमारा मुझे लगता है सबसे बड़ा प्रॉब्लम है और उसके सॉल्यूशन मैंने आपके सामने रखा हुआ है। अब जहां तक हमारा अप्रोच अपने तालीमी इदारों के सिलसिले से होना है, उस सिलसिले में मुझे ऐसा लगता है कि जो जिम्मेदार एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस के हैं उनका ये अप्रोच होना चाहिए कि जो मेरे लड़के के लिए ठीक, जो मेरे पोते और नवासे के लिए ठीक मैं समझता हूं, वही चीज जहां पे मैं प्रेसिडेंट हूं, सेक्रेटरी हूं, मेंबर हूं, वहां के बच्चों के लिए भी ठीक, ये हमारा अप्रोच होना चाहिए। आज पोता किधर पढ़ रहा है? इंग्लिश मीडियम के स्कूल में पढ़ रहा है। कौन से इंग्लिश मीडियम के स्कूल में पढ़ रहा है? सबसे अच्छी। नवासा किधर पढ़ रहा है? इंग्लिश मीडियम के स्कूल में पढ़ रहा है। उर्दू मीडियम के अखे हैदराबाद के सारे टीचर उर्दू मीडियम स्कूलों के अपने बच्चों को ईमान एतबार से इंग्लिश मीडियम में पढ़ा रहे हैं। जितने ट्रस्टीज हैं वो अपने लड़कों को, अपने पोते नवासों को बेहतरीन इंग्लिश मीडियम स्कूल में पढ़ा रहे हैं। एक तरफ ये चल रहा है और फिर उर्दू के लिए जान देने के लिए निकले ले। अगर ये बात है तो प्लेन लफ्जों में, इस्लाम के लफ्जों में मुनाफिकीन तरीक़ेकार है। अब मुनाफिकीन तरीक़ेकार अगर इख्तियार किया जाए तो रिजल्ट क्या आएंगे? वो ईमान एतबार से बोलो अंग्रेजी में पढ़ना अच्छा है बेटे, तुम अंग्रेजी में डालो। वो जा नहीं रहे हैं, जाना नहीं चाहते, अपना मामला अलग है, लेकिन एज अ जिम्मेदार ऑफ द सोसाइटी हमारा ये फर्ज होना चाहिए कि आप ये हम कर रहे हैं, ये अच्छा लगता है और आप इसको फॉलो कीजिए। तो मुझे लगता है कि हर लैंग्वेज का एक दौर है। पाली लैंग्वेज थी इस मुल्क में, पाली शायद बहुत से लोगों को मालूम नहीं, ये बुद्ध लोगों की लैंग्वेज थी, बुद्ध मजहब की लैंग्वेज थी। कैसी थी? पूरे हिंदुस्तान में थी। अर्धमागधी भी एक लैंग्वेज थी, पर्शियन भी लैंग्वेज थी। इवन हमारे महाराष्ट्र के छत्रपति शिवाजी महाराज, वहाँ के पेशवाई का दफ्तर ऑफिशियल लैंग्वेज पर्शियन थी, संस्कृत भी थी।
तो एक दौर होता है हर लैंग्वेज का, तो हम लोगों को समझना पड़ेगा कि उर्दू का भी एक दौर था और आज उस दौर से उर्दू नहीं गुजर रही है, और इसके लिए क्या करना चाहिए वो भी मैं बताऊंगा, वो भी मैं बताऊंगा, ऐसा नहीं है। आज का प्रॉब्लम क्या है, जो लोग उर्दू को ताकत दे सकते हैं, कौन ताकत दे सकता है? किसी भी वीक चीज को आगे बढ़ाने में कौन ताकत दे सकता है? ताकत वाले। ताकत वाले वीक चीज को ताकतमंद करने के लिए काम कर सकते हैं। सब ताकत वाले कौन है? डॉक्टर है, इंजीनियर है, व्यापारी है, बड़े बड़े लोग हैं, वो अंग्रेजी की तरफ शिफ्ट हो गए। अब साइकिल वाले, हाथ गाड़ी वाले, पथारी वाले, ये लोग उर्दू को ताकत देने का काम कर रहे हैं, बेचारे खुद वीक हैं। अब वीक क्या ताकत देगा? तो क्या करना चाहिए? हम सब लोगों का पहला फर्ज होना चाहिए इस मुल्क में डेमोक्रेटिक सेटअप के तहत पावर हासिल करने के लिए क्या करना चाहिए। पावर हासिल होने के बाद में क्या करना चाहिए, ये आइटम नंबर टू होना चाहिए। हमारे पास क्या क्या है, हमने आइटम नंबर वन रखा है, पहले उर्दू होना चाहिए। पावर आइटम नंबर थ्री, अगर आपको उर्दू आज मांगता तो आप जाके किसको मिलेंगे? बीजेपी के लोगों को समझो पावर में है, उनको जाके आप मिलेंगे, हमारे मसाइल ये ये हैं। वो कहेंगे 1925 में हमने आरएसएस बनाई, 80 साल पंचासी साल हम उसके लिए काम कर रहे हैं, हमारा भी कुछ एजेंडा है। अब इतनी मेहनत के बाद हम पावर में आने के बाद में आपका एजेंडा इंप्लीमेंट करेंगे? कोई भी नहीं करेगा। तो हम लोगों को हमारा पहला तरीक़ेकार ये होना चाहिए कि हम पावर में कैसा हैं। तो जो आज की एजुकेशन की सिस्टम है, उस सिस्टम में जो कुछ भी हमको पावर की तरफ लेके जाने वाली बातें हैं उनको इन्वॉल्व करना पड़ेगा। और ये हकीकत है, जो पावर में आते हैं उनकी बात सुनी जाएगी और उनके सारे प्रोग्राम को अमल में लाया जाएगा और दूसरों के नहीं। आज सच पूछे तो इस प्लेटफॉर्म से हम लोग ब्लैक बोर्ड एंड चॉक से कैसा पढ़ाना, इसकी बात करना, ये मॉकरी है, जोक है। जमाना इतनी स्पीड से आगे जा रहा है टेक्नोलॉजी को लेकर। आज वेस्टर्न कंट्रीज के अंदर बच्चों को ये पेपर बताए तो वो शॉक लगता है, इसको क्या बोलते हैं, क्योंकि वहां पर सारे बच्चे पढ़ भी रहे हैं और पैदा भी कंप्यूटर में ही हो रहे हैं। और यही मामला यहां आ रहा है, आने वाला है। अगर मैं ये कहूं आने वाले 20 साल में सेक्रेटरिएट जो आपका है वहां पे कोई नहीं होगा, सिर्फ एक कंप्यूटर होगा, कोई भी नहीं, क्योंकि सब ऑनलाइन मामला चलेगा। ऑनलाइन आप फीडिंग कीजिए, ऑनलाइन एप्लीकेशन दीजिए, अपने डॉक्यूमेंट्स भेज दीजिए और आपको रिप्लाई आएगा। अगर मैं ऐसा कहूं तो क्या गलत होगा? क्या आज से 20 साल पहले कोई ये कह सकता था कि लैंडलाइन जाएगी, मोबाइल आएगी? और मोबाइल भी एक एक नहीं, दो दो है हर एक के पास। पहले किसी गली में, किसी गली में एक घर में अगर फोन होता था वो भी लैंडलाइन, जो आज सालार जंग में भी लोग रखने के लिए तैयार नहीं है, तो बहुत बड़ी चीज थी। तो ये जो ड्रास्टिक चेंज टेक्नोलॉजी ला रही है, इस टेक्नोलॉजी को अपनाने का काम और उसको गाइड करने का काम, उसको सपोर्ट करने का काम एक एजेंडे के तहत मैं चाहता हूं कि आपके ऑर्गेनाइजेशन, आसिफ पाशा साहब, आपके ऑर्गेनाइजेशन ने इस चीज़ को आगे बढ़ाने के लिए आइटम नंबर वन आपके एजेंडे पे होना चाहिए बदले हुए हालात में। और ये कैसा किया जा सकता है अगर आपको देखना है तो आप आजम कैंपस पूना में आइए और दरगाहों के उर्स करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए इसकी बहस में मैं नहीं जाता, लेकिन वक्त आ चुका है कि हम सब लोगों को तालीमी इदारों के उर्स अपने फैमिली के साथ में जरूर करना चाहिए। ये वक्त आ चुका है, तो आप आइए, मैं आपको दावत दे रहा हूं। मजदूर का बच्चा, हाथ गाड़ी वाले का बच्चा हमारे कैंपस में फर्स्ट स्टैंडर्ड में उर्दू मीडियम के अंदर इंटरनेट के ऊपर है, हंड्रेड परसेंट बच्चा है। थर्ड स्टैंडर्ड में वो अपना ईमेल आईडी रखता है, उर्दू मीडियम का बच्चा। फिफ्थ स्टैंडर्ड में थर्टी वर्ड्स अंग्रेजी टाइप करता है। सिक्स स्टैंडर्ड में देवनागरी ट्वेंटी फाइव वर्ड्स टाइप करता है। सेवन स्टैंडर्ड में ये बच्चा उर्दू पच्चीस वर्ड टाइप करता है। हंड्रेड परसेंट बच्चों की बात कर रहा हूं मैं, यानी ऐसे एक दो बच्चों की शो पीस की नहीं।
और सेवन स्टैंडर्ड में आने के बाद एट स्टैंडर्ड में triple C DOEACC government of India का जो सर्टिफिकेट है कंप्यूटर लिटरेसी का, वो हंड्रेड परसेंट बच्चों ने हमारे पास हासिल किया हुआ है एट स्टैंडर्ड के अंदर। उसकी वजह यह है, ये गवर्नमेंट सर्विस के लिए कंपलसरी सर्टिफिकेट है, सेंट्रल गवर्नमेंट सर्विस के लिए, और उसी को स्टेट गवर्नमेंट ने भी माना है कि ये सर्टिफिकेट हम लोगों को हम मानने के लिए तैयार हैं स्टेट सर्विसेज के लिए। कहने का मतलब ये है, मेरे पास तो आरएसएस का गढ़ है पूना में, क्योंकि हम आमतौर पे कुछ भी करने की बात होती है और नहीं होती तो बोले आरएसएस वालों ने ऐसा किया, बीजेपी वालों ने ऐसा किया। आपके पास तो सिर्फ आरएसएस बीजेपी, मेरे पास शिवसेना भी है और एमएनएस एक एडिशनल है। और और ये सारी चीज़ों के बावजूद हम वहाँ पे काम कर रहे हैं। पच्चीस हज़ार स्टूडेंट हैं, उनतीस इंस्टीट्यूशंस हैं। कौन से हुए का हमारे पास क्या निज़ाम साहब बैठे हुए हैं वहाँ पर बॉम्बे के अंदर परमिशन देने के लिए? नहीं, यही गवर्नमेंट है, यही लीडर हैं, यही सब लोग हैं, तो हमको परमिशन मिल रही है। और जहां पे किसी वजह से नहीं मिल रही तो कोर्ट कचहरी करके मिल रही है। कोर्ट कचहरी भी तो कानून के तहत ही है। तो हमारा ये कहना है कि आप लोगों को नई चीज़ों को अपनाने का काम, टेक्नोलॉजी को अपनाने का काम, क्योंकि ये अपने बच्चों के बारे में कहते हैं हम, अपना पोता अगर मोबाइल के ऊपर ऐसा ऐसा फास्ट कर रहा है तो इतने खुश हो जाते हैं। तो यही चीज़ हम जहाँ पे जिन इदारों के अंदर ऑफिस बेरर्स हैं वहाँ पे इंट्रोड्यूस करना भी हमारा फ़र्ज़ होना चाहिए और उसको हम लोगों ने प्रायोरिटी के ऊपर लाना पड़ेगा। इसका और एक एंगल मैं बता रहा हूँ, इस्लाम से भी ये चीज़ों को हम जोड़ सकते हैं, क्योंकि हम चाहते हैं कि हमारी औरतें रोज़ी रोटी के लिए बाहर जाकर दूसरे मर्दों के साथ में कंधे से कंधा मिलाकर काम नहीं करें, हराम है। ये टेक्नोलॉजी को आप पकड़िए, घर में बैठकर लाखों रुपए आपको कमाने के लिए मिलेंगे, आप फैमिली को भी सपोर्ट कर सकेंगे, क्योंकि ये टेक्नोलॉजी ने एक रास्ता इस्लाम के इस उसूल को इंप्लीमेंट करने के लिए खोल दिया है। और जैसा मैंने कहा कि यहाँ का जो बहुत बड़े बाजार का कोई रोड है, वहाँ पे अभी दुकानें नहीं होंगी, कोई शोरूम नहीं होंगे, सब टीवी इस पे आएगा, स्क्रीन के ऊपर आएगा। साड़ी लेना है, कपड़ा लेना है, सूट लेना है, जो भी लेना है, दूसरी भी चीज़ें लेनी है, वो स्क्रीन पे आ जाएंगे, रेट के साथ में, डिज़ाइन के साथ में, कलर के साथ में। पैसे देने के लिए भी बाहर जाने की ज़रूरत नहीं, बैंकों ने वो भी इंतजाम कर दिया, यूं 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 करेंगे, पैसे डेबिट हो गए, क्रेडिट हो गए।
तो अगर ये बात सच है, even Islamic point of view, हमारे लड़कियों के तालीम के हिसाब से, हमारी लड़कियों के अर्निंग के हिसाब से भी इस चीज़ को हम लोगों को सबसे पहले अपनाना पड़ेगा, ताकि अर्निंग मेंबर घर में बैठा है, अपनी जिम्मेदारी को भी पूरा कर रहा है और हो सकता है घर वाले से ज़्यादा पैसा भी कमा रहा है। तो ये मैं चाहता हूं कि हम लोग एक किसी चार साल या पांच साल के प्रोग्राम के तहत उसकी मनसूबाबंदी करनी पड़ेगी, और वो मनसूबाबंदी किस तरीके से की जा सकती है, अगर आप चाहते हैं तो ये ऐसा ही एक सेशन लाएं, हमारे लोगों को मैं यहाँ लाऊंगा, उनके सामने मैं सिलेबस रखूंगा, टाइम टेबल रखूंगा, क्या चीज़ें लगती हैं वो मैं आपको बताऊंगा। क्योंकि बहुत से लोगों की ये गलत फहमी है कि कंप्यूटर स्कूल में आने से बच्चों को कंप्यूटर आ गया, कंप्यूटर स्कूल में आने से बच्चों को कंप्यूटर लिटरेसी आ गई। हमारे कैंपस में मैं कंप्यूटर लास्ट दिन लाता हूं, लास्ट कंप्यूटर एक तारीख को अगर मुझे क्लासेस शुरू करने के हैं तो तीस तारीख को शाम को हमारे पास कंप्यूटर लगते हैं। उसके पहले फर्नीचर है, इंटरनेट है, लाइट है, बैकअप है, सारी चीज़ें हम पहले लाते हैं, बच्चों को सिलेक्ट करते हैं, टीचर को सिलेक्ट करते हैं, ये सारी चीज़ें करने के बाद में हम कंप्यूटर लाते हैं। और कंप्यूटर बेचने वाले कंपनियां आपको कंप्यूटर लिटरेसी की बात कहकर पहले कंप्यूटर बेच के निकल के चले जाते हैं। तो हम चाह रहे हैं कि गवर्नमेंट के जो कुछ भी स्कीम्स हैं उसमें कंप्यूटर लिटरेसी एक बहुत बड़ी स्कीम है। तो ये स्कीम को इम्प्लीमेंट करने के लिए आपके ऑर्गेनाइजेशन के लोगों ने गवर्नमेंट के स्कीम को तालीमी इदारों के लोगों तक किस तरीके से पहुंचाने का है, इसका भी एक प्रोग्राम बनाएं, ताकि ऐसे कॉन्फ्रेंस के जरिए रिजल्ट ओरिएंटेड मामले हम लोगों तक पहुंचा सकें। आज ज़रूरत फिलॉसफी की नहीं है, आज ज़रूरत है अप्लाइड फिलॉसफी की, अप्लाइड फिलॉसफी की। क्योंकि यहाँ पे बैठे हुए सीनियर लोगों ने आप हमसे क्या सीखने का है, जिनकी उम्र पचास साल के ऊपर है, बहुत सुन चुके हैं, बहुत समझ चुके हैं, बहुत चीज़ों को वो जान चुके हैं। तो अब ये उम्र में आप लोगों ने अप्लाई करने का एक आधा एजेंडा लेके उठना चाहिए, और सुन के क्या होने वाला है। तो इस चीज़ को मैं समझता हूं हम लोगों को इफेक्टिवली इंप्लीमेंट करने के लिए काम करना पड़ेगा, और वो किस तरीके से किया जा रहा है आप देखना चाहते हैं तो आज़म कैंपस में पंद्रह साल में उनतीस इंस्टीट्यूशंस हमने कायम किए हुए हैं। पच्चीस हज़ार बच्चे पढ़ते हैं और ढाई हज़ार कंप्यूटर हमने लगाए हुए हैं। फर्स्ट स्टैंडर्ड से जहां तक वो पढ़ रहे हैं वहां तक।
अब आया सब्जेक्ट मुझे जो दिया गया है, right to education act, right to education act 2009 अमल में आने के पहले अमेंडमेंट हो गया 2012 में, क्योंकि राइट टू एजुकेशन एक्ट का ड्राफ्टिंग शुरू हो गया 1992 में। जितने भी इंटेलिजेंट लोग थे, जितने भी पॉलिटिकल लोग थे, जितनी भी पार्टियां थी, हर एक ने अपना थिगला उसको लगा दिया। इंटेंशन अच्छा लेकिन ड्राफ्टिंग खराब। इंटेंशन अच्छा क्योंकि गवर्नमेंट ने अब जिम्मेदारी ले ली, गवर्नमेंट ने जिम्मेदारी ले ली कि 6 से 14 साल के उम्र तक के बच्चों को फ्री, कंपलसरी और क्वालिटी एजुकेशन देने की, फ्री कंपलसरी क्वालिटी एजुकेशन देने की जिम्मेदारी ले ली। और बाद में उसमें ऐसे ऐसे क्लॉजेस लगा दिए गए, प्राइवेट एडेड कॉलेजेस को इंप्लीमेंट करने के लिए बोल दिया गया, private aided non minority institution को इंप्लीमेंट करने के लिए कहा गया, private unaided non minority institution को इंप्लीमेंट करने के लिए कहा गया, प्राइवेट माइनॉरिटी अनएडेड इंस्टीट्यूशंस को इंप्लीमेंट करने के लिए कहा गया। मैटर कोर्ट में गया, तीन जजेस के बेंच ने इस पर डिसीजन दिया है 12 अप्रैल 2012 को। और समझ लीजिए, आपको और समझाना भी है लोगों को, क्योंकि ये इतना कॉम्प्लिकेटेड मामला होके बैठा हुआ है। माइनॉरिटी अनएडेड एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस को ये कानून ही लागू नहीं है, ये कानून ही लागू नहीं है। फिर मेरे पास लोग आते हैं, ये सेक्शन का क्या करने का, वो सेक्शन का, अरे कानून ही लागू नहीं तो सेक्शन लेके क्या बैठे हुए। 2009 act minority unaided education institution को लागू नहीं है, ये मैं नहीं कह रहा हूं, सुप्रीम कोर्ट कह रहा है। 2 अप्रैल को दिल्ली में मीटिंग हुई।